दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है Chamatkari totke में। खुशखबरी है कि 15 अप्रैल 2020 से चलेंगी सभी यात्री ट्रेनें। टिकट बुकिंग शुरू हो गया है और आपको बता दें कि 1 अप्रैल यानी कि आज से ही 10 बैंक मिलकर बन गए हैं चार। जी हाँ, आज की बड़ी खबर आ रही है ये। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, जिन्हें इस बारे में नहीं पता है उन्हें भी ये जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए रेलवे ने 14 अप्रैल तक सभी मेल एक्सप्रेस ट्रेनें रद्द कर दी थी, लेकिन ई टिकट बुकिंग के लिए irctc की वेबसाइट को बंद नहीं किया गया है। इसीलिए आम जनता देश में 21 दिन का लॉकडाउन समाप्त होने पर 15 अप्रैल का रेल टिकट एडवांस में बुक करा सकती है। रेलवे बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि लॉकडाउन के चलते Indian railway catering and tourism से ई टिकट बुक कराने को लेकर आम लोगों में भ्रम है। जनता को लगता है कि देश भर में 13,524 ट्रेनें ठप होने से वेबसाइट को भी बंद कर दिया गया है, जबकि हकीकत यह है कि 22 मार्च से 21 दिन के लॉकडाउन की घोषणा होने के बाद सभी यात्री ट्रेनें बंद कर दी गईं, लेकिन irctc की वेबसाइट को बंद नहीं किया गया। आरक्षित टिकट की बुकिंग 120 दिन यानी कि 4 महीने पहले बुक कराने का प्रावधान है, जबकि लॉकडाउन सिर्फ 21 दिन का हुआ, यानी कि 22 जून का टिकट यात्री 22 मार्च को एडवांस बुक करा सकते हैं। उन्होंने बताया कि वर्तमान में 14 अप्रैल तक लॉकडाउन है और 15 अप्रैल से ट्रेन के चलने की संभावनाएं दिख रही हैं, इसलिए यात्री 15 अप्रैल का टिकट एडवांस में बुक करा रहे हैं। अगर लॉकडाउन की अवधि बढ़ती है तो एडवांस बुक किए गए टिकट अपने आप ही रद्द कर दिए जाएंगे। ऐसी स्थिति में irctc रेल किराए का पैसा यात्री के बैंक खाते में सीधा भेज देगा। इसके लिए यात्री को टिकट रद्द कराने की प्रक्रिया नहीं करनी होगी। दोस्तों, अब आगे की बात करते हैं कि 1 अप्रैल से 10 बैंक मिलकर बन गए 4 और उनके नाम बदल गए हैं। कोरोना वायरस के चलते देश में 14 अप्रैल तक का लॉकडाउन है। इस बीच 10 बैंकों का विलय हो गया है। ये 4 बैंकों में बदल गए हैं। देश में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या 27 से घटकर 12 हो गई है। इन बैंकों को 55,000 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इनमें से अकेले पंजाब नेशनल बैंक को 16,000 करोड़ रुपए मिलेंगे। आइए जानते हैं किन बैंक का मर्जर किस बैंक में हुआ है। पंजाब नेशनल बैंक में ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक का विलय होगा। दूसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक होगा जो पीएनबी से 1.5 गुना बड़ा होगा। इसका कारोबार 17.95 लाख करोड़ रुपए का होगा और इस बैंक की ग्यारह हजार चार सौ सैंतीस शाखाएं होंगी। इससे पहले सोमवार को पीएनबी ने नए लोगों को भी जारी किया था। नए लोगों में सार्वजनिक क्षेत्र के तीनों बैंक के अलग-अलग हस्ताक्षर होंगे। पीएनबी ने सोमवार को एक ट्वीट में कहा था कि मर्जर से ग्राहकों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तीन बैंक एक साथ बेहतर, बड़े और मजबूत होने के लिए आ रहे हैं। केनरा बैंक का विलय सिंडिकेट बैंक में होगा, जो देश का चौथा सबसे बड़ा बैंक होगा। इनका पंद्रह दशमलव दो लाख करोड़ रुपए का कारोबार होगा और देश में इस बैंक की दस हजार तीन सौ चौबीस शाखाएं होंगी। बैंक का नया नाम होगा केनरा बैंक। इंडियन बैंक का विलय इलाहाबाद बैंक में किया गया है, जो देश का सातवां सबसे बड़ा सरकारी बैंक बनेगा। इनका आठ लाख करोड़ रुपए का कारोबार रहेगा और बैंक का नाम इलाहाबाद बैंक होगा। इसके अलावा यूनियन बैंक, आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक का विलय होगा, जो देश का पांचवा सबसे बड़ा सरकारी बैंक बनेगा। इसका चौदह दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ का विलय होगा और बैंक की नौ हजार छह सौ नौ शाखाएं होंगी। बैंक का नाम यूनियन बैंक ऑफ इंडिया रहेगा। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने कहा कि कई सरकारी बैंकों का एनपीए काफी बढ़ गया है, ऐसे में सरकार द्वारा विलय करना मजबूरी है। जानकारों के मुताबिक कई बैंकों का एनपीए सात फीसदी के पार जा चुका है। ऐसे में विलय करने से सरकार बैंकों के एनपीए को कम कर सकेगी। बैंकों के लिए एनपीए बड़ी समस्या है। बैंकों के विलय से एनपीए की समस्या से निजात मिलेगी। अभी सरकारी बैंकों का अट्ठासी फीसदी बिजनेस इन 10 बैंकों से चार बैंकों के पास चला जाएगा। इससे इन 10 सरकारी बैंकों का एनपीए 5 से 7 फीसदी तक कम होने की उम्मीद है। तो दोस्तों, ये तो थी आज की जानकारी। ऐसे ही और जानकारियों के लिए जुड़े रहिए Chamatkari totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।